नमस्कार, Library Lad में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है IFLA यानी International Federation of Library Association and Institution. दोस्तों, एग्ज़ाम में IFLA से प्रश्न पूछे गए हैं, इसलिए यह एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैंने IFLA को कुल सात पार्ट्स में यानी सात खंडों में डिवाइड किया है ताकि आपको यह आसानी से समझ में आए और वीडियो के ज़रिए आप इसको मेमोराइज़ कर पाएँ। तो यह सात खंड हैं। IFLA क्या है, इसकी स्थापना, प्रबंधन, अंतर्राष्ट्रीय पुस्तकालय महासंघ, उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव्स, कार्यक्रम और प्रकाशन। पहला पार्ट है IFLA क्या है। IFLA क्या है? दोस्तों, IFLA अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पुस्तकालय महासंघ यानी लाइब्रेरी फेडरेशन है जो सूचना से जुड़े मानकों का निर्धारण करता है, मींस इंफॉर्मेशन स्टैंडर्ड सेट करता है इंटरनेशनल लेवल पे। दोस्तों, यह विश्व स्तर पर Library Association यानी पुस्तकालय संघों को का सहयोग करता है और साथ ही उनका प्रतिनिधित्व यानी उनका रिप्रेजेंटेशन करता है। IFLA अंतर्राष्ट्रीय स्तर का IFLA अंतर्राष्ट्रीय स्तर का अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पुस्तकालय महासंघ है, पुस्तकालय महासंघ है, पुस्तकालय महासंघ है जो सूचना से जुड़े जो सूचना से जुड़े से जुड़े मानकों का निर्धारण करता है, सूचना से जुड़े मानकों का निर्धारण करता है, निर्धारण करता है। IFLA अंतर्राष्ट्रीय स्तर का पुस्तकालय महासंघ है जो सूचना से जुड़े मानकों का निर्धारण करता है। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पुस्तकालय संघों का पुस्तकालय संघों का प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व यानी रिप्रेजेंटेशन प्रतिनिधित्व एवं सहयोग करता है, एवं सहयोग सहयोग करता है। साथ ही अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पुस्तकालय संघों का प्रतिनिधित्व एवं सहयोग करता है। यह इंटरनेशनल फेडरेशन है, अगर आसान भाषा में बोलें, यह इंटरनेशनल फेडरेशन है, इंटरनेशनल फेडरेशन फेडरेशन है जो इंफॉर्मेशन स्टैंडर्ड इंफॉर्मेशन स्टैंडर्ड्स को, जो इंफॉर्मेशन स्टैंडर्ड्स स्टैंडर्ड्स को इंटरनेशनल लेवल पर सेट करने का कार्य करता है। स्टैंडर्ड्स को इंटरनेशनल लेवल इंटरनेशनल लेवल पर सेट करने, पर सेट करने सेट करने का कार्य करता है, कार्य करता है। मीन्स यह इंटरनेशनल फेडरेशन है जो इंफॉर्मेशन स्टैंडर्ड्स को इंटरनेशनल लेवल पर सेट करने का कार्य करता है। दोस्तों, अब हम बात करेंगे इसकी स्थापना की। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पुस्तकालय महासंघ बनाने की कवायद तो 19वीं सदी के आखिरी दौर से शुरू हुई थी, लेकिन सन 1910 में ब्रुसेल्स में एक सम्मेलन आयोजित होता है जो कि इंटरनेशनल लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस द्वारा आयोजित होता है। उसमें यह निर्णय लिया जाता है कि राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर IFLA जैसी एक संस्था होगी। फिर विश्व युद्ध आ जाता है, लेकिन फिर आती है तारीख 30 सितंबर 1927, 30 सितंबर 1927, जब एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में IFLA की स्थापना होती है। एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में IFLA की स्थापना होती है। दोस्तों, यह तारीख बहुत इंपॉर्टेंट है, 30 सितंबर 1927, एडिनबर्ग स्कॉटलैंड में इसकी स्थापना होती है। दोस्तों, इसका मुख्यालय 1971 में एडिनबर्ग स्कॉटलैंड से बदलकर द हॉग नीदरलैंड हो जाता है। 1971 में इसका मुख्यालय यानी इसका हेडक्वार्टर, इसका मुख्यालय यानी इसका headquarter the Hague, the Hague H A U G E, the Hague Netherland में शिफ्ट हो जाता है। यानी वर्तमान समय में इसका मुख्यालय कहाँ पर है? वर्तमान समय में इसका मुख्यालय है द हॉग नीदरलैंड में, द हॉग नीदरलैंड में। तो दोस्तों, ये इसका हेडक्वार्टर था कि वर्तमान समय में कहाँ पर है, कब बदला गया, 1971 में बदला गया, ये आपको पता होना चाहिए। अब बात करेंगे दोस्तों इसके प्रबंधन के बारे में। इसके प्रबंधन में हम बात करेंगे कि कौन-कौन से रिलेवेंट वो पर्सनैलिटीज़ हैं, अध्यक्ष, महासचिव, जो हमें एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से पता होनी चाहिए, जो एग्ज़ाम में पूछी गई हैं और एग्ज़ाम में पूछी जा सकती हैं। दोस्तों, अब बात करेंगे इसके प्रबंधन यानी इसके मैनेजमेंट की। प्रबंधन यानी मैनेजमेंट की, मैनेजमेंट। दोस्तों, हम प्रबंधन में इसके अध्यक्ष, इसके अध्यक्ष यानी प्रेसिडेंट इसके महासचिव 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 यानी जनरल सेक्रेटरी या सेक्रेटरी जनरल जनरल सेक्रेटरी और प्रथम अध्यक्ष की बात करेंगे। किसकी? प्रथम अध्यक्ष की बात करेंगे। प्रथम अध्यक्ष। ये तीन नाम बहुत इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों, अगर इसके अध्यक्ष की बात करें तो उनका नाम है Christine Mackenzie. Christine Mackenzie. Christine Mackenzie. दोस्तों, इसके जनरल सेक्रेटरी यानी महासचिव की बात करें तो उनका नाम था गेराल्ड लेटनर। गेराल्ड लेटनर। दोस्तों, प्रथम अध्यक्ष यानी फर्स्ट प्रेसिडेंट का नाम आपको पता होना चाहिए। उनका नाम था इजाक कॉलिन, कॉलिजन। इजाक कॉलिजन। दोस्तों, ये तीन नाम अध्यक्ष, महासचिव और प्रथम अध्यक्ष के नाम के अलावा अब हम डिस्कस करेंगे अंतर्राष्ट्रीय पुस्तकालय महासंघ। क्यों कहा जाता है IFLA को अंतर्राष्ट्रीय पुस्तकालय महासंघ? अंतर्राष्ट्रीय पुस्तकालय महासंघ यानी इंटरनेशनल लाइब्रेरी फेडरेशन। क्यों कहते हैं IFLA को इंटरनेशनल लाइब्रेरी फेडरेशन? दोस्तों, IFLA इंटरनेशनल लाइब्रेरी फेडरेशन इसलिए है क्योंकि इसके डेढ़ सौ से ज़्यादा देशों में, डेढ़ सौ देशों में, डेढ़ सौ देशों में पंद्रह सौ से ज़्यादा, पंद्रह सौ से ज़्यादा संघ, पंद्रह सौ से ज़्यादा संघ IFLA के सदस्य हैं। IFLA के सदस्य हैं यानी डेढ़ सौ देशों में पंद्रह सौ से ज़्यादा संघ IFLA के सदस्य हैं, इसलिए इसको अंतर्राष्ट्रीय पुस्तकालय महासंघ किया जा, कहा जाता है। दोस्तों, अगर भारत की बात करें यानी इंडिया की बात करें तो उन्नीस सौ सत्तावन में, 1957 में IFLA के रूप में ila का सदस्य भारत बना था। उन्नीस सौ सत्तावन में इंडियन Library Association, भारतीय पुस्तकालय संघ के रूप में IFLA का सदस्य बना था। IFLA का सदस्य बना था, सदस्य बना। तो दोस्तों, ये था अंतर्राष्ट्रीय पुस्तकालय महासंघ क्यों कहते हैं IFLA को। अब दोस्तों, इसके बारे, इसके बाद हम डिस्कस डिस्कस करेंगे इसके उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव्स, उद्देश्य यानी ऑब्जेक्टिव्स।
दोस्तों, हम तीन उद्देश्य डिस्कस करेंगे, तीन ऑब्जेक्टिव्स डिस्कस करेंगे जो इम्पोर्टेंट है। पहला है पुस्तकालय एवं सूचना सेवाओं को बढ़ाना। पुस्तकालय एवं सूचना सेवाओं को बढ़ाना <clears throat> को बढ़ाना यानी to increase library and information services, पुस्तकालय एवं सूचना सेवाओं को बढ़ाना। दोस्तों, दूसरा है पुस्तकालय संघों का सहयोग। पुस्तकालय संघों का सहयोग यानी लाइब्रेरी एसोसिएशंस को मदद करना इंटरनेशनल लेवल पे, means to help library associations. अगर बात करें फर्स्ट पॉइंट की तो उसका मतलब था to increase to to increase the efficiency of library information services throughout the world. और दूसरे पॉइंट यानी पुस्तकालय संघों का सहयोग का है to help library associations, to help library association. दोस्तों, तीसरा पॉइंट है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानकों का निर्धारण करना। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानकों का निर्धारण करना, मानकों का निर्धारण करना means to setting standards at international level, निर्धारण करना means setting of standards at international level, setting of inter standards at international level. दोस्तों, ये था इसका उद्देश्य, पुस्तकालय एवं सूचना सेवाओं को बढ़ाना, पुस्तकालय संघों का सहयोग और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मानकों का निर्धारण करना। ये तीन हमने इसके प्रमुख उद्देश्य डिस्कस करे हैं। दोस्तों, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे इसके कार्यक्रम, मीन्स इसके प्रोग्राम्स, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और एग्ज़ाम में इसके प्रोग्राम से कई बार प्रश्न पूछे गए हैं। इसके प्रोग्राम्स काफ़ी बड़े-बड़े हैं और आपको वो थोरली लर्न हो, इसके लिए आप रिपीटेडली इस वीडियो को देख सकते हैं, स्पीड बढ़ा बढ़ा के देख सकते हैं यूट्यूब पर। तो दोस्तों, अब हम डिस्कस करेंगे इसके कार्यक्रम, कार्यक्रम यानी इसके प्रोग्राम्स के बारे में। प्रोग्राम दोस्तों, पहला इसका कार्यक्रम है यूबीसी। यूबीसी का मतलब है universal bibliographic control, universal bibliographic control, जो कि 1974 में आया था। दोस्तों, इसके अंतर्गत किस पुस्तक को किस देश में बनने के बाद अगर एक बार कैटलॉग कोड यानी सूचीबद्ध किया गया है तो पूरे विश्व में उसको, उस पुस्तक को या उस डॉक्यूमेंट को उसी कैटलॉग कोड से प्राप्त किया जा सके, इसका उद्देश्य था। इसका उद्देश्य था मीन्स पूरे विश्व में समान कैटलॉग कोड, पूरे विश्व में सामान्य कैटलॉग कोड मीन्स सूचीकरण का उपयोग, समान कैटलॉग कोड यानी पूरे विश्व में समान सूचीकरण का उपयोग। का उपयोग। ये था यूबीसी, यूनिवर्सल बिब्लियोग्राफी कंट्रोल। दोस्तों अब बात करेंगे हम अगले प्रोग्राम यानी आईएसबीडी की। ISBD means international standard bibliographic description. International standard, international standard bibliography, bibliography description. दोस्तों दो तरह की बिब्लियोग्राफी डिस्क्रिप्शन है हमारे पास, ISBD M और ISBD G। दोस्तों ISBD M का मतलब है ISBD मोनोग्राम के लिए और ISBD G का मतलब है ISBD जर्नल यानी पुस्तक, जर्नल और सब प्रकार के रिसोर्सेज के लिए। दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि ISBD M कब आया और ISBD G कब आया। दोस्तों ISBD M आया 1971 में यानी 1979 में और ISBD G आया 1974 में, 1974 में। दोस्तों यह ऐसे नियमों का सेट है जो ग्रंथ सूची के विवरण को मनुष्य द्वारा समझने योग्य बनाता है, यानी यह ऐसे नियमों का सेट है, ऐसे नियमों का सेट है जो ग्रंथ सूची के विवरण को, जो ग्रंथ सूची के विवरण को मनुष्य द्वारा समझने योग्य बनाता है। यानी बिब्लियोग्राफी इस तरीके से बनाया जाए कि वो ह्यूमन बींग्स को यानी लाइब्रेरी यूज़र्स को आसानी से समझ में आए, मनुष्यों द्वारा समझने योग्य बनाता है। <clears throat> योग्य बनाता है। Means ISBD is a set of rules to create bibliographic description in human readable form. Set of rules to create bibliography, to create bibliography, bibliography description, description In human readable form, in human readable form, readable form. दोस्तों, हमारा अगला प्रोग्राम है यूएपी, जो कि उन्नीस सौ बयासी यानी 1982 में आया। इसकी फुल फॉर्म है यूनिवर्सल अवेलेबिलिटी ऑफ पब्लिकेशन। दोस्तों, इस प्रोग्राम का उद्देश्य यह था कि पुस्तक या जर्नल विश्व के किसी भी कोने में बनती है तो वो पूरे विश्व को उपलब्ध हो पाए। दोस्तों, वर्तमान समय में कोविड पर हो रही रिसर्च के जर्नल पूरे विश्व को उपलब्ध हो पा रहे हैं, यह एक इसका उदाहरण है। इसको प्रकाशनों की सर्वा सार्वभौमिक उपलब्धता भी कहा जाता है। प्रकाशनों की सार्वभौमिक उपलब्धता, सार्वभौमिक सार्वभौमिक उपलब्धता। दोस्तों, यह साइंस और मेडिकल के लिए एक इंपॉर्टेंट प्रोग्राम है कि जैसे मैंने आपको एक उदाहरण बताया कि कोविड पर हो रही रिसर्च पूरे विश्व में उपलब्ध हो पा रही है, यह एक इसका एग्जाम्पल है। अगला हमारा जो प्रोग्राम है सिस्टर लाइब्रेरीज, सिस्टर लाइब्रेरीज। दोस्तों, इसकी अवधारणा IFLA द्वारा दी गई थी और इसमें जो रिसोर्स शेयरिंग होती है, यानी जो अभी वर्तमान समय में हम लाइब्रेरी, इंटर लाइब्रेरी लोन या इस प्रकार के अलग प्रोग्राम देखते हैं, वह इसी के निष्कर्ष हैं, यानी resource sharing, library resource sharing को बढ़ावा देना, लाइब्रेरी रिसोर्स शेयरिंग को बढ़ावा देना, को बढ़ावा देना। तो दोस्तों, ये था सिस्टर लाइब्रेरीज प्रोग्राम। चार प्रोग्राम हमारे हो गए हैं। आगे हम डिस्कस करेंगे अपना अगला प्रोग्राम जो कि है आईसीसीपी और बचे हुए कुछ और अन्य प्रोग्राम्स। दोस्तों, हमारा पांचवा और अगला प्रोग्राम है आईसीसीपी, आईसीसीपी जो कि 1961 में आया, 1969 में। दोस्तों, इसकी फुल फॉर्म है international conference on cataloguing principle, international conference on cataloguing principle, international conference on cataloguing, cataloguing कैटलॉगिंग प्रिंसिपल्स, प्रिंसिपल्स। दोस्तों, इसको 1961 का पेरिस का सिद्धांत भी कहा जाता है। 1961 का पेरिस का सिद्धांत, पेरिस का सिद्धांत। दोस्तों, यह कैटलॉगिंग कोड यानी सूचीकरण के से संबंध एक महत्वपूर्ण पड़ाव भी माना जाता है, क्योंकि इस कॉन्फ्रेंस में ऐसे बड़े-बड़े फैसले लिए गए थे जो कैटलॉगिंग कोड यानी सूचीकरण को इम्पैक्ट करते हैं। यह कैटलॉगिंग कोड, कैटलॉगिंग कोड यानी सूचीकरण से संबंधित, कैटलॉगिंग कोड यानी सूचीकरण, सूचीकरण से संबंधित, से संबंधित, संबंधित एक महत्वपूर्ण पड़ाव माना जाता है। संबंधित एक महत्वपूर्ण, महत्वपूर्ण पड़ाव माना जाता है, माना जाता है। दोस्तों, यह कैटलॉगिंग कोड से संबंधित सम्मेलन था, यह आपको पता होना चाहिए। और इस सम्मेलन में माना गया दोस्तों, यह कैटलॉगिंग कोड से संबंधित, से संबंधित सम्मेलन था, सम्मेलन था, संबंधित सम्मेलन था। दोस्तों, इस सम्मेलन में माना गया कि कई देशों में कैटलॉगिंग कोड देने के जो तरीके हैं उसमें रिवीजन यानी बदलाव की ज़रूरत है। जिस तरीके से कैटलॉगिंग कोड दिए जा रहे हैं उसमें बदलाव की ज़रूरत है। दोस्तों, इसके बाद हम डिस्कस करेंगे अपना अगला प्रोग्राम छठे नंबर पे F R B R, F R B R जो कि उन्नीस सौ पचानवे में आया। Functional requirement of bibliographical control, functional requirement of bibliographical control. दोस्तों, यह कैटलॉगिंग कोड का एक मॉडल है। मीन्स यह एक यह सु, सु, दोस्तों यह सूचीकरण यानी कैटलॉगिंग कोड का एक मॉडल है। यह सूचीकरण, सूचीकरण यानी कैटलॉगिंग कोड का एक मॉडल है। यह इसको बिब्लियोग्राफी का भी एक मॉडल कहा जा सकता है, as an whole entity of cataloguing code. सूचीकरण कैटलॉगिंग कोड का एक मॉडल है। दोस्तों, यह बिब्लियोग्राफी का एक मॉडल है जो कि एंटिटीज़ या रिलेशनशिप्स और मेटा डेटा मीन्स डाटा के का डाटा को डिस्क्राइब करता है। दोस्तों, के जी शोर जो कि एक इम्पॉर्टेंट नेम आपको इस प्रोग्राम से रिलेटेड याद रखना है कि एफ आर बी आर से कौन से व्यक्ति जुड़े हुए हैं, उनका नाम है के जी शोर, दोस्तों की जी सो इस कार्यक्रम के सहयोगकर्ता। दोस्तों अगला हमारा प्रोग्राम है यूनिमार्क। अगला हमारा प्रोग्राम है यूनिमार्क। यूनिमार्क की फुल फॉर्म दोस्तों आपको याद होनी चाहिए, uniform machine readable catalogue. Uniform machine readable catalogue. दोस्तों IFLA द्वारा इसकी अवधारणा दी गई थी और इसका, इसकी अवधारणा देने के बाद इसका प्रकाशन बहुत समय बाद हुआ। Uniform machine readable catalogue. दोस्तों IFLA ने इसकी अवधारणा दी थी सन 1977 में, यानी 1977 में। अवधारणा कब दी गई थी? 1977 यानी 1977 में, 1977। और इसका प्रकाशन, इसका ये पब्लिश कब हुआ था यूनिमार्क? दोस्तों 2003 में इसका प्रकाशन हुआ था, 2003 में इसका प्रकाशन हुआ था। तो दोस्तों ये था यूनिमार्क, जहां हमने डिस्कस किया कि इसका अवधारणा IFLA द्वारा दी गई थी और इसका प्रकाशन लेट 2003 में हुआ। दोस्तों अब हम अपने अगले प्रोग्राम को डिस्कस करेंगे। दोस्तों जो इसका अगला प्रोग्राम हम डिस्कस करेंगे, जो दो प्रोग्राम हमारे पास बचे हैं वो हम डिस्कस करेंगे अब, freedom to access information and freedom to express और यूडीटी। तो दोस्तों आठवें नंबर पर हमारा प्रोग्राम है freedom to access information and freedom to express. दोस्तों freedom to access information, access access information and freedom to express. दोस्तों इस प्रोग्राम में UNESCO का भी एक बहुत महत्वपूर्ण रोल रहा है। दोस्तों 1977 में यह प्रोग्राम आया था, आपको इसकी तारीख याद होनी चाहिए। दोस्तों हमारा अगला प्रोग्राम जो नौवें नंबर पर है उसका नाम है UDT, universal data flow telecommunication. दोस्तों यह विश्व स्तर पर सूचना का इलेक्ट्रॉनिक रूप से ट्रांसफ़र है। UDT means universal data flow telecommunication और ये उन्नीस सौ नाइनटीन नाइन्टी सेवन में आया था। और दोस्तों आपको यह याद होना चाहिए कि ये विश्व स्तर पर इलेक्ट्रॉनिक रूप से डेटा का ट्रांसफ़र है। सिंपल लैंग्वेज में सूचना का इलेक्ट्रॉनिक रूप से ट्रांसफ़र, इलेक्ट्रॉनिक रूप से ट्रांसफ़र।
दोस्तों, ये इसी के साथ हमारे कार्यक्रम फिनिश होते हैं। अब हम डिस्कस करेंगे इसके प्रकाशन के बारे में, मींस इसके पब्लिकेशन कौन-कौन से हैं। दोस्तों, अगर इसकी पब्लिकेशन की बात हम करेंगे तो उसके अंदर आपको यह जानना इंपॉर्टेंट है कि इसकी पब्लिकेशंस तो कई हैं, लेकिन हमें उन पब्लिकेशंस का डिस्कस करना है जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और उनकी हमें सिर्फ आवर्ती याद करनी है, उनका नाम याद करना है, उनका कब से स्टार्ट हुए, कब वो बंद हुए, ये याद नहीं करना है। दोस्तों, तो स्टार्ट करते हैं पब्लिकेशन यानी प्रकाशन से। प्रकाशन यानी पब्लिकेशंस। तो दोस्तों, पहला है IFLA annuals. IFLA, IFLA annuals. दोस्तों, इसकी आवर्ती वार्षिक है, यानी ये ईयरली आता है। जैसे कि इसके नाम में एनुअल आ रहा है तो आप इससे जान सकेंगे कि इसकी आवर्ती एनुअल यानी वार्षिक होगी, ईयरली आता है ये। दोस्तों, दूसरा हमारा जो प्रकाशन है, पब्लिकेशन है, IFLA डायरेक्टरी। IFLA डायरेक्टरी। दोस्तों, इसकी आवर्ती होती है अर्धवार्षिक, यानी ये हाफ ईयरली, वर्ष में दो बार आता है, अर्धवार्षिक यानी हाफ ईयरली। दोस्तों, तीसरे नंबर पर जो हमारा प्रकाशन है वो है IFLA journals. IFLA journals journals. दोस्तों, इसकी आवर्ती होती है त्रैमासिक यानी क्वार्टरली, त्रैमासिक यानी क्वार्टरली। दोस्तों, यह हमारा लास्ट खंड था, इसके साथ हमारा IFLA का टॉपिक ख़त्म हुआ है, फिनिश हुआ है। दोस्तों, मैंने हर एक टॉपिक से एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से रिलेवेंट जिस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं वो सारे टॉपिक इसमें कवर करने की कोशिश करी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching Library Lad.